हेलो दोष्टों राधे- राधे कैसे हैं आप स्वागत है आपका लतामेजिक में दोष्टों आज हम बनाने वाले हैं गर्मियों के लिए बहुत एची ऻंडी-ठंडी डरिंक और इसके लिए हमें चाहिए wild rice जो अक्सर हम बनाते हैं लंच में और जो बच जाते हैं plain rice जो होते हैं तो अगर कभी आपके घर में plain rice बच जाए तो आप घबराएं नहीं और उससे बनाए मज़िदार सरवत तो इसके लिए मैंने लिया आदा किलो टोंड मिल्क और एक कटोरी मेरे पास यह चामवल रखे वे थे तो इनको दूद में डाल लेना है आप चाहें तो फुल क्रीम मिल्क भी ले सकते हैं फुल क्रीम मिल्क में इसका जादा अच्छा टेस्ट रहे तो इसमें अचिपे कर सकतें, इस तरह से घ्यालना है उसको यह पीत जाइब मिकसर जार में भी डाल सकते मेरे पास जार निषा बड़ा वाला मिक्सी का, इसलिए मैस में बीटर ही यूज कर रही हूँ, तो बीटर से ही इसको अच्छे तरह से हमने बीट करना है, मिक्सी में तो चावल जट से मैस हो जाते हैं, लेकिन बीटर से थोड़ा सा टाइम लग रहा है, तो आपके पास ओफस सारी डिसेज बनाई होंगी, लेकिन सरवत आप पहरी बार बनाएंगे, और एक बार जरूर बनाईए, तभी आपको इसका टेस्ट पता चलेगा, कि ये कितना अच्छा होता है, और आप इसको पीएंगे, तो इससे पेड़ भी भरा भरा सा लगता है, ठंड़क के साथ साथ ये पेड़ को भी भरता है, और आप इसको अपने मन पसंद किसी भी फ्लेवर में बना सकते हैं, हमारे सरवत का बेस तो रेड़ी हो गया है, लेकिन अभी हमने एक काम करना है, हमने करना है चिया सीट को सोक, तो चिया सीट मैं दो चमच ले रही हूं, और इनको हमने भीगो एसेंबल कर लेते हैं, चिया सीट भी भीग चुके हैं, तो गिलास में हमने पहले एक चमच चिया सीट डालें, और अब हम डालेंगे ड्रिंक के बेस को, तो गिलास को हमने आदा ही भरना है, लेवर के लिए मैं केवड़ा एसेंस यूज कर रही हूं, आप अपनी पसंद का कोई भी एसेंस यूज कर सकते हैं, मैं इसे केवड़ा फिलेवर में ही बना रही हूं, अगर आपके पास कोई एसेंस नहों तो आप किसी भी फ्रूट को इसमें डालके फ्रूट का फिलेवर में भी बना सकते हैं, इसको हमने अच्छे से चलाते वे मिला लेना है, ताकि चि अब हम दूसरी ड्रिंक को त्यार करेंगे इसी तरह से सेम हमने एक चमच चिया सेट को गिलास में डालना है और साथी उसमें डालना है बेस और अब मैं इसमें फ्लेवर के लिए डालूंगी रूपजा यह मैं रूपजा फ्लेवर में बना रही हूँ एक बड़े चमच के बराबर हम इसमें रूपजा एड़ करेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे साथी डालेंगे इसमें तीन चार आईस क्यूब और आब इसको उपर तक वापस बेस से भर देंगे अब इसके उपर थोड़ा सा रूपजा और डालेंगे और उसे इसको गार्निस करेंगे आप चाहें तो इसको रोज पटल से भी गार्निस कर सकते हैं इस तरह से हमारा रूपजा का फ्लेवर भी बनके रेडी हो गया है कि अबना ड्रिंक को मैं चेरी से भी गार्निस कर रही और जो मेरे नए दोस्त हैं वो भी चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक्यू, have a nice day